Hello everyone, welcome back to the homestead. आज हम सड़कों पर तरह तरह की कारें देखने को मिलती है, जिनमें से कुछ कार स्टाइलिश होती है तो कुछ कार खास स्पोर्ट्स के लिए बनी होती है, कुछ कार सामान्य व्यक्तियों के लिए होती है। लेकिन कार का आविष्कार इतना सामान्य नहीं है और कार का आविष्कार करने का दावा बहुत से लोगों ने किया है और वह सभी लोग अलग अलग कंट्री से बिलोंग करते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम कार के आविष्कार के बारे में जानेंगे कि कार बनाने की शुरुआत किसने की और किस किस ने car बनाने में अपना योगदान दिया। तो मैं हूं विशाल और आप देख रहे हैं homestead.
Renderforest.com.
आज हम जो सड़क पर car देख रहे हैं उस car में और जो सबसे पहली car बनाई गई उस car में बहुत ज़्यादा अंतर है। सबसे पहले जो car बनाई गई थी वो भाप के इंजन से चलती थी, जैसे कि आज ट्रेन चलती है। लेकिन उसके बाद अलग अलग लोगों ने उसके ऊपर परीक्षण किया और अलग अलग तरह के इंजन से इसे चलाने की कोशिश की, तब जाके हमें एक मॉडल car मिली जो कि पेट्रोल और डीजल से चलती थी और उसके साथ ही गैस के साथ भी चलती थी। लेकिन यह car किसी एक व्यक्ति ने नहीं बनाई थी। इसे बनाने के लिए कई व्यक्तियों ने अपनी योजनाएं बनाई और उन पर परीक्षण किया, तब जाके एक मॉडल car बन पाई। अगर आज के ज़माने की मॉडल car के आविष्कार की बात करें तो Karl benz ने 3 पहियों वाले मॉडर्न car का पेटेंट वर्ष 1886 में अपने बेंज पेटेंट मोटर वागन करवाया था, जो कि वास्तविक मॉडल car थी। Karl benz ने car के आविष्कार के साथ ही कुछ और भी पेटेंट करवाए थे, जैसे कि throttle system, spark plug, gear shift, पानी वाला रेडिएटर और कार्बोरेटर, जो कि ऑटोमोबाइल से संबंधित है और ये सभी ऑटोमोबाइल में इस्तेमाल होते हैं, चाहे वो car हो या फिर कोई बड़ा ट्रक हो। Karl benz ने एक car कंपनी भी बनाई थी जो कि आज भी मौजूद है, जिसका नाम है देलमेर ग्रुप। देलमेर ग्रुप नाम है। लेकिन बेंज ही एक ऐसे व्यक्ति नहीं थे जिन्होंने car बनाई और उसकी डिजाइन भी बनाई। इतिहास में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने car Car के बारे में बताया और उससे संबंधित आविष्कार भी बनाए। सन 1500 के आसपास, सन 1500 के करीब लियोनार्डो दा विंची ने एक car का डिजाइन तैयार किया था, जैसे कि दूसरे लोगों ने भी किया था, लेकिन विंची अपने पूरे जीवन में ये car बना नहीं पाई, जिसे हम बैड लक, उसका विंसी का बैड लक कह सकते हैं। सन 1769 में एक फ्रेंच निकोलस जोसेफ ने प्रोपेलेड वाहन का आविष्कार किया, जो कि भाप के इंजन से चलता था, लेकिन यह पैदल चलने जितनी गति से चलता था, जैसे कि हम पैदल चलते हैं उतनी गति से ये car भी चलती थी, इसलिए इतनी सक्सेसफुल नहीं रही। 1832 से 1839 के बीच स्कॉटलैंड के Robert एंडरसन ने एक बिजली से चलने वाली वाहन का आविष्कार किया, लेकिन ये बहुत ही महंगा था और इसे लगातार कंटिन्यू चार्ज करना पड़ता था, इसीलिए इसे बंद कर दिया गया। Karl benz को हम car के inventor के श्रेय इसलिए देते हैं क्योंकि उनकी car वास्तविक में काम करती थी और उसका इंजन आज की car की तरह ही काम करता था। कार्स के कुछ फैक्ट्स की बात करें हम तो पृथ्वी पर आज के समय तक 100 करोड़ से ज़्यादा कारें हैं। एक car में लगभग 30,000 पार्ट्स होते हैं। एक car को लगभग 80% रिसाइकल किया जा सकता है। और रोल्स रॉयल्स ने अपने इतिहास में जितनी car का प्रोडक्शन किया उनमें से 75% car अभी भी सड़क पर मौजूद है। हर दिन लगभग 1,65,000 के आसपास car का उत्पादन होता है, जो प्रतिवर्ष 6 करोड़ के बराबर है। रूस में गंदी car घुमाना एक क्राइम माना जाता है। अगर यूएस की बात करें, लॉस एंजलिस में लगभग इतनी कारें हैं जितने वहाँ के लोग रहने वाले नहीं हैं। क्या आप जानते हैं कि वर्ल्ड की फेमस ब्रांड जिसे हम मर्सिडीज कहते हैं कैसे अस्तित्व में आई? इसमें एक दिलचस्प बात है कि मर्सिडीज नाम एक ग्राहक की बेटी थी जिसका नाम मर्सिडीज जेलिनेक था, उससे अपनाया गया था। तुर्कमेनिस्तान में हर महीने car चलाने वालों को 120 लीटर फ्री पेट्रोल दिया जाता है। काश कि हमारे भारत में भी ऐसा होता कि 120 लीटर फ्री में पेट्रोल दिया जाता। वर्ल्ड की Fastest car की बात करें तो हेनेसिस वेनम F5 है, जिसकी स्पीड 484.413 किलोमीटर पर आवर है, जो 2.4 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से 100 किलोमीटर की रफ्तार पकड़ सकती है। वर्ल्ड की एक्सपेंसिव car स्वेप्टली है, जो रोल्स रॉयल्स द्वारा बनाई गई है, जिसकी कीमत 84 करोड़ है। अगर मेरी अपनी फेवरेट car की बात करूं तो वो W Motors द्वारा बनाई गई है, जो दुनिया में सिर्फ 7 है, जिसका नाम है लाइकन हाइपर स्पोर्ट और इसकी कीमत है 3.4 मिलियन US dollar, जो काफ़ी महंगी है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और मुझे ये भी उम्मीद है कि हेवन में जो कार्स के inventor है उन्हें भी ये वीडियो पसंद आया होगा और वो भी ये सोच रहे होंगे कि धरती पर हमारे और हमारे Invention को आज भी ह्यूमंस द्वारा याद किया जा रहा है। दोस्तों बस Invention के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर देना और वीडियो को शेयर कर देना, चैनल को Subscribe कर देना और बेल आइकन को दबा देना ताकि Homestead के हर एक वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि आपकी फेवरेट कौन सी car है जिसे आप फ्यूचर में एक बार चलाना चाहेंगे। तो मिलते हैं अगले एक वीडियो में, अगले Invention के वीडियो में। तब तक के लिए सेफ रहिए, हैप्पी रहिए और अपने आजू बाजू सफाई रखें, ऑनेस्ट बने और नियमों का पालन करें।